साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल HADA VETS CLUB में। आज आपको पंद्रह ऐसे लक्षण बताने वाला हूं जो कि कैल्शियम की कमी को दिखाते हैं। यानी आप किसी भी पशु का यदि ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो वहाँ यदि आपको पंद्रह में से एक भी लक्षण दिख जाता है तो आप उस बीमारी में कैल्शियम जरूर लगाएं। जिसमें निन्यानवे परसेंट डॉक्टर फेल हो जाते हैं, वह केवल मिल्क फीवर में ही पशु को कैल्शियम लगाते हैं। जब पशु नीचे बैठ जाता है तभी पशु को कैल्शियम लगा के पशु को ठीक करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, खड़े खड़े पशु में, चलते हुए पशु में, दौड़ते हुए पशु में, भागते हुए पशु में हमें कैल्शियम की कमी दिखाई देती है और उनमें कैल्शियम की कमी रहती है और वहाँ पर भी हमें कैल्शियम देना पड़ता है। लेकिन डॉक्टर वहाँ पर वो लक्षण नहीं समझ पाते हैं। वह सोचते हैं कि जब मिल्क फीवर होता है तभी पशु को कैल्शियम दिया जाता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पंद्रह ऐसे और लक्षण हैं, पंद्रह ऐसी और बीमारियाँ हैं जिनमें हमें कैल्शियम देने की ज़रूरत पड़ती है और वहाँ पर हम कैल्शियम दे के पशु को ठीक कर सकते हैं। लेकिन लोग उसको ध्यान ही नहीं देते और लोगों को इसके बारे में पता नहीं है कि वह कौन से symptoms हैं, वो कौन से लक्षण है और पशु कब दिखाता है। तो इसी की जानकारी आपको वीडियो में मिलने वाली। तो सबसे पहले चैनल पे यदि पहली बार आए तो चैनल को subscribe करना है, वीडियो को लाइक करना है और नीचे जाके कमेंट भी करना है कि वीडियो आपको कैसी लगी है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला लक्षण साथियों, सबसे पहला लक्षण है जो कि हर कोई जानता है, जिसके बारे में सभी को पता है, क्या कि ये पशु ब्याने के तुरंत बाद यदि पशु नीचे बैठ जाता है, पशु गर्दन टेढ़ी करके बैठ जाता है, तो वहां पर हमें कैल्शियम की कमी दिखाई देती है और जब हम वहां पर पशु को कैल्शियम लगा देते हैं तो हमारा पशु ठीक हो जाता है। तो यदि यह भी symptoms किसी को पता नहीं हो कि एक लक्षण ऐसा आता है जब पशु ब्याता है, ज़्यादातर गायों में जब गाय ब्याती ज़्यादातर ब्याने के तुरंत बाद गाय नीचे बैठ जाती है और अपने गर्दन को ऐसे करके बैठ जाती है जैसे आप इस फोटो में देख रहे हैं। यदि ऐसी कंडीशन किसी गाय की बन रही तो वहां पर आप कैल्शियम लगाएं। कैल्शियम लगाए पशु तुरंत उठेगा, तुरंत खाना पीना करने लगेगा और आपका पशु ठीक होगा। इसके अलावा एक और कंडीशन बनती है, होती वहां भी कैल्शियम की कमी है, लेकिन उसको हम बोलते हैं hypocalcemia. अब वो ब्याने के बाद नहीं, वो कभी भी हो सकता है, कहीं पर भी हो सकता है, किसी भी स्टेज में हो सकता है, गाभिन पशु में हो सकता है, दूध देने वाले पशु में हो सकता है, लेकिन उस पशु के बैठने की स्थिति के हिसाब से हम वहां पर जान सकते हैं कि उस पशु में भी कैल्शियम की कमी है। नंबर दो वाली बात बता रहा हूं मैं, hypocalcemia कब होता है, उसका symptoms क्या है। hypocalcemia का symptoms से पशु नीचे बैठेगा, लेकिन बैठेगा कैसे, जैसे आप ये भैंस देख रहे हैं, यह भैंस बैठी, हमारा एनिमल्स ऐसा बैठ जाएगा, तो वहां पर आप श्योर है, आप जान सकते हैं कि उस पशु में कैल्शियम की कमी है और वहां पर आप कैल्शियम लगाएंगे तो इस वाले केसेस में आप एकदम से जादू रिजल्ट पा सकते हैं और आप उस पशु को ठीक कर सकते हैं। साथियों दो symptoms आपको समझ में आ गए, दो लक्षण आते हैं तो आप वहां पर कैल्शियम जरूर लगाएं। तीसरा लक्षण, तीसरा लक्षण क्या है? तीसरा लक्षण, तीसरा लक्षण क्या है? पशु सब कुछ खाता पीता है, पशु चारा खा रहा है, दाना खा रहा है, बाठा खा रहा है, खल वगैरह, पानी वगैरह सब कुछ खा रहा पी रहा है, गोबर भी सही करता है, रुमन की गति भी करता है, लेकिन दुबला हो रहा है। सब कुछ खा रही भैंस, खल दत दाना बाटा वगैरह, भैंस बीमारी नहीं, लेकिन लगातार दुबली होती जा रही है। पशु मालिक परेशान हो गया कि अब इसको क्या करूं, मैंने इसको सब कुछ खिला दिया, घी तेल वगैरह दूध दही सब कुछ उस भैंस को या गाय को खिला रहे, लेकिन यदि वह लगातार दुबली होती जा रही है तो साथियों आप वहाँ पर जान लीजिए कि इस पशु में कैल्शियम की कमी है। आप यदि वहाँ पर कैल्शियम देंगे तो आपकी भैंस दोबारा से तंदुरुस्त, मोटी, पतली, तगड़ी दूर हो जाएगी और एकदम से ताकतवर आपकी भैंस बन सकती है, यदि आप यह symptoms आपको पता होगा। तो साथियों तीन symptoms आपने देख लिए कि यदि तीन लक्षण आते हैं तो आपको वहाँ पर कैल्शियम लगाना। चौथा लक्षण, कोई पशु गाभिन है, उस गाभिन पशु ने बच्चा इतना दुबला पतला दिया है कि अब वह एकदम से मरने जैसा हो रहा, अब वह चलने में दिक्कत हो रही है उस बच्चे को, उठने खड़े होने में बैठने में दिक्कत हो रही है उस बच्चे को। पंद्रह दिन का बच्चा हो गया लेकिन खड़ा नहीं हो रहा है, पंद्रह दिन का बच्चा हो गया गिर रहा है, पंद्रह दिन का बच्चा हो गया बहुत दुबला पतला रह रहा है, दूध दूध पी रहा है, वहाँ पर भी कैल्शियम की कमी होती है। यदि उस बच्चे को यदि आप केवल एंटीबायोटिक लगा, ऊपर तले एंटीबायोटिक लगाते जाएंगे तो उस बच्चे की डेथ हो जाएगी। आपको वहाँ पर कैल्शियम चढ़ाने की ज़रूरत है। आप उस लवारे को, आप उस काफ को 50 से 60 एम एल कैल्शियम दें, वो बछड़ा एकदम से तंदुरुस्त ताकतवर आ जाएगा और आपकी सारी समस्या खत्म हो जाएगी। यदि किसी पशु की हड्डियाँ मुड़नी चालू हो गई है, ये कुबड़ में से यूँ निकलनी चालू हो गई है, या कहीं पैर में से यूँ पैर का आकार यूँ हो गया, वहाँ पर हड्डियों की विकृति भी कैल्शियम की कमी के कारण होती है। तो आप वहाँ पर किसी बीमारी की ओर ना जाकर यदि आप वहाँ पर कैल्शियम लगाएंगे एनिमल्स को तो वह अब आपकी बीमारी दूर हो जाएगी। अब ये तो मोटे मोटे लक्षण हो गए कि जिनको आप पहचान सकते हैं। छोटे छोटे symptoms भी ऐसे हैं, जो छोटे छोटे लक्षण आते हैं वह भी ऐसे ही हैं, उनको भी आप यदि पहचान लेंगे तो आपकी 99% पशुओं में इलाज करने की तरीका ही बदल जाएगा और 99 पशु आप ठीक कर सकते हैं। पांचवा symptoms है पशु का हीट में ना आना। यदि कोई पशु हीट में नहीं आ रहा, सब कुछ ट्राई कर लिया, तो आप उसको एक बार कैल्शियम भी देके देखे, उस पशु को आप कैल्शियम दीजिए, वह हीट में जरूर आएगा। अगला, हीट पे आ रहा है लेकिन गाभिन नहीं रुक रहा है, यह भी कैल्शियम की कमी के कारण होता है। यदि आपका पशु गाभिन आ रहा है, लगातार गाभिन आ रहा है, हीट में आ रहा है, यदि आपका पशु लगातार हीट में आ रहा है लेकिन गाभिन नहीं रुक रहा है, उस एनिमल्स को भी आप कैल्शियम देके देखिए, आपका पशु 100% गाभिन रुकेगा। प्रोलेप्स की शिकायत आई, फूल पाछा आ रहा है, पहले दिखा रहा है, prolapse of uterus, prolapse of vaginal, कोई सा भी प्रोलेप्स पशु दिखा रहा है, यदि आप वहाँ पर सारा ट्रीटमेंट कर लिया तो आप वहाँ पर कैल्बोरल की बोतल 100 से 200 एम एल जरूर चढ़ाएं, माइफेक्स की बोतल 100 से एम एल, दो सौ, सौ से 200 एम एल आप जरूर चढ़ाएं वहाँ पर, उस पशु का प्रोलेप्स भी इससे बंद हो सकता है, क्योंकि प्रोलेप्स में भी कैल्शियम की कमी हमें दिखाई देती है। पशु ब्याह गया लेकिन जहर रुक गई है, जहर अटक गई है, जहर निकल नहीं रही, वहाँ पर भी कैल्शियम की कमी दिखाई देती है। यह भी symptoms है कि पशु के शरीर में कैल्शियम की कमी है। पशु के बाल झड़ना चालू हो गए, बाल नहीं रुक रहे हैं, झड़ने बंद नहीं हो रहे हैं, आइवरमेक्टिन लगा दिया लेकिन फिर भी बाल झड़ रहे हैं, कैल्शियम दीजिए।
पशु को घाव हो गया कहीं पर, लेकिन घाव जल्दी नहीं भर रहा है, बोटा घाव हो गया है, आपने बहुत सारे एंटीबायोटिक लगा रहे हैं लेकिन घाव ठीक नहीं हो रहा, एक बार आप उसको कैल्शियम सौ सौ दो सौ एम एल कैल्शियम चढ़ाइए, आपका घाव तुरंत ठीक हो जाए। तो साथियों मैंने कितने symptoms बताए, मैंने कितने लक्षण बताए और मैंने कितनी बीमारियां बता दी आपको यहाँ पर कि इन इन बीमारियों में भी पशु में कैल्शियम की कमी होती है। यदि आप ये पंद्रह लक्षण, ये पंद्रह symptoms यदि आप जान लेंगे, यदि इन लक्षणों के आधार पर आप पशु को डायग्नोसिस करना चालू कर देंगे तो आप पशु की निन्यानवे परसेंट बीमारियों का पकड़ कर कैल्शियम चढ़ा कर ही पशु को ठीक कर सकते हैं, क्योंकि लोग इनकी ओर ध्यान ही नहीं देते हैं। और एक और मेन मेन बात ये यही गई है, यदि पशु दूध दस लीटर दे रहा है, धीरे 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 उसको पाँच लीटर, चार लीटर और एक लीटर ही देने लग गया है, कैल्शियम चलाइए। उस पशु के दूध में कमी आना मतलब calcium ki kami है, है, है। पशु का दूध घटना, कैल्शियम का कम होना, ये दोनों एक साथ चलते हैं। और यहाँ पर तो आप आंखें बंद करके भी यदि सौ से दो सौ एम एल पशु को कैल्शियम चढ़ा देंगे तो आपके पशु का दूध यूं ही बढ़ जाएगा। तो साथियों मैंने जो symptoms बताए इनको आप याद करें। यदि वीडियो में एक बार में यदि समझ में नहीं आ रहे हो लक्षण तो आप वीडियो को दोबारा से प्ले करें, दोबारा से वीडियो देखें और इन लक्षण को समझे, याद रखें और अपनी फील्ड में जाकर पशु में ढूंढें इन लक्षण में। और मैं जो बता रहा हूँ आप ये कैल्शियम पशु को लगाइए तो आप पशु को डायग्नोसिस करके बहुत अच्छी तरीके से पशु को ठीक कर सकते हैं। कैल्शियम पशु के लिए, गाभिन के लिए पूरी तरीके से सेफ है। गाभिन पशु को लगा सकते हैं, भेड़ बकरी बच्चों किसी भी स्थिति में लगा सकते हैं। हाँ, आपको केवल बुखार उसमें नहीं लगाना है, बुखार को छोड़ के आप कहीं पर भी इसको लगा सकते हैं। डी एन एस रिंटोज वगैरह में भी आप इसको मिलाकर चला सकते हैं, कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं। यदि पशु का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लो है तो आप इस कैल्शियम को गर्म करके पशु के बॉडी टेम्परेचर के हिसाब से लगा सकते हैं, कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। साथियों वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए चैनल को subscribe जरूर कर लेना। तो साथियों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।